प्रभावशाली व्यक्तित्व, प्रखर चिन्तक, एकाम भारती असा, भीड में गुम हो जाने वाला सामान्य सा जहरा, जिनके दुबले पतले शरीर में समाया हुआ था, आकाश सा व्यक्तित्व, समुद्र सी गहरी सोच, और समय पर परिवर्तन के पदजिन्न छोड़ जाने की अधम्मिक्षम था, ऐसे थे एकात्म मानववाद और अंत्योदे जैसे दर्शन की प्रणेता, पंडित दीन दयाल उपाध्याय जी, जिन्होंने अपनी पूरी जिन्दगी राष्ट्र को समर्पित कर, अपने प्रखर विचारों वव्यापक चिंतन से, आने वाले समय में राजनीती ही नहीं, वरन राष्ट्र नीती की भी नई परिभाशा दी, उनके सिध्धान्तों ने एक ऐसे संगठन की नीव रखी, आयामी व्यक्तित्व के धनी थे, इस महान व्यक्तित्व में कुशल चिंतक संगठन शास्त्री, शिक्षा विद, राजनितिग्य, वक्ता व लेखक का प्रतिविम्ब था, 25 सितंबर 1916 को मथुरा जिले के छोटे से गाउं नंगला चंद्रभान में, पंडित दीन दयाल जी का जन्म एक अती निर्धन परिवार में हुआ था, ये कहना मुश्किल है कि ये उनके जीवन की यात्रा का आरंब था या जीवन के संगर्षों की यात्रा का, बालक दीन दयाल होश सम्भाल भी न पाये थे कि उनके माता-पिता का दियान धो गया, दीन दयाल जी ने सीकर के कल्यान हाइश्कूल से मेट्रिक और पिलानी के बिडला कॉलेज़ से इंतर की परिक्षा पास की, इन्हें दोनों ही परिक्षाओं में गोल्ड मेडल प्राप्थ हुआ सीकर के महराजा ने दीन दयाल जी की प्रतिभा को देखकर उन्हें छात्र वृत्ती भी दी फिर कानपुर के सनातन धर्म कॉलेज कानपुर से उन्होंने बीए की पढ़ाई की जो विशय यहाँ पढ़ाए जाते थे दीन दयाल जी ने उसका मन लगा कर अध्ययन किया लेकिन दीन दयाल जी ने यहाँ वो शिक्षा और दीक्षा भी ली जो इस कॉलेज की पाठ्यक्रम का हिस्सा नहीं था यहीं उनका संपर्क श्री बलवंत महाशब्दे से हुआ जिनकी प्रेणा से सन 1937 में वे राश्ट्रिय स्वयम सेवक संग में शामिल हो गए दीन दयाल जी के लिए ये समय व्यक्तिगत संगहर्षों के साए से बाहर निकल कर राश्ट्र की समग्रता के दर्शन का सावित हुआ दीन दयाल जी बिये करने के बाद एमे करने के लिए आगरा चले गए यहाँ पर वे नाना जी देश्मुक और भावराव जुगादे के साथ राश्ट्रिय स्वयम सेवक संग की गतिवीधियों में हिस्सा लेने लगे उनमें सामाजिक जीवन के प्रती चेतना के अंकुर फूट चुके थे उनके मामा जिन्होंने बचपन में उनका लालन पालन किया था उन्हें लगने लगा था कि भांजा अब पढ़ लिख गया है परिवार के लिए कुछ करेगा लेकिन दीन दयाल जी का परिवार तो बहुत विशाल था समस्त भारत को उन्होंने अपना परिवार मान लिया था दीन दयाल जी का लक्ष कुछ और ही था उन्होंने अपने लक्ष की प्राप्ती के लिए सिविल सेवा परीक्षा में उत्तीन होने के बावजूद उसका परित्याग कर दिया उन्होंने अपने संकल्प के बारे में अपने मामा जी को जो पत्र लिखा उसकी बानगी देखिए राश्ट्र के प्रती समर्पन की जिद नजर आती है जब किसी मनुष्य के किसी अंग को लखवा मार जाता है तो वो चेतना शूने हो जाता है इसी भाती हमारे समाज को लखवा मार गया है उसको कोई कितना भी कष्ट क्यों न दे पर महसूस ही नहीं होता हर एक तभी महसूस करता है जब चोट उसके सिर पराकर पड़ती है हमारे पतन का कारण हमारे संगठन की कमी ही है बाकी बुराईया, अशिक्षा, आदी तो पतित अवस्था की लक्षन मात रही है इसलिए संगठन करना ही संग का धे है इसके अर्तिरिक्ट और वो कुछ भी नहीं करना चाहता पर मात्मा ने हम लोगों को सामर्थ्य बनाया है क्या फिर हम अपने मेंसे एक को भी देश के लिए नहीं दे सकते आपने मुझे शिक्षा, दीक्षा देकर सब प्रकार से योग्य बनाया क्या आप मुझे समाज के लिए नहीं दे सकते जिस समाज के हम उतने हिरिनी है ये तो एक प्रकार से त्याग भी नहीं है विनियोग है समाज रूपी जीवन में खाद देना है फिर उन्होंने पीछे मुड़कर नहीं देखा देश स्वतंत्र हो चुका था पर समाज संगठित नहीं था देश में कई विसंगतियां पैदा हो रही थी उनमें सत्ता का लोब नहीं समाज में वैकल्पिक विचारधारा की स्थापना का द्रिण निश्चय था इस उद्देश के लिए वे जी जान से जुट गए दीन दयाल जी के अनुसार भारत जिन समस्याओं का सामना कर रहा है उसका मोल कारण इसकी राष्ट्य पहचान की उपेक्षा है आर्थिक योजनाओं तथा आर्थिक प्रगति का माप समाज के उपर की सीड़ी पर पहुँचे हुए व्यक्ति नहीं बलकि सबसे नीचे के स्तर पर विद्यमान व्यक्ति से होगा अनेक्ता में एक्ता और विभिन्न रूपों में एक्ता की अभिव्यक्ति भारतिय संस्क्रती की सोच रही है अब दीन दयाल जी की भूमिका बदल चुकी थी अब जुनोती थी राष्ट्र के पुनर निर्मान की जिसके लिए उन्होंने लखनव में राष्ट्र धर्म प्रकाशन संस्था की स्थापना की और यहां से राष्ट्र धर्म नामक मासिक पत्रिका का प्रकाशन आरंब किया इसके अलावा उन्होंने पांच जन्य वस्वदेश के संपादन में भी सयोग दिया अपने सार्वजिनिक जीवन में उनकी सादकी और सरल्ता मानो एक किवदंती बन गई थी उनके वैचारिक दृष्टी से ही नहीं आचार व्यवहार में भी कारेकरता उनसे बहुत कुछ सीखते थे गंभीर से गंभीर विशे भी अपनी दैनिक गतिवीधियों के बीच बड़ी सरल्ता से निप्टा दिया करते उनकी इनी विशेष्टाओं के कारण उन्हें राजनितिक शेत्र का दाईत प्वस्वापा गया दिनांक 21 सितंबर 1951 के एतिहासिक दिन को दीन दयाल जी ने उत्तरप देश में एक राजनितिक सम्मेलन का सफल आयूज़किया इसी सम्मेलन में देश में एक नए राजनितिक दल भारतिय जनसंग की राज्य इकाई की स्थापना होई इसके एक महा बाद 21 अक्तूबर सन 1951 को डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर जी ने भारतिय जनसंग के प्रथम अखिल भारतिय सम्मेलन की अध्यक्षता की दीन दयाल जी में संगठन का अद्वितिय और अद्भुत कौशल था समय बीतने के साथ भारतिय जनसंग की विकास यात्रा में वो एतिहासिक दिन भी आया जब सन 1968 में विनम्रता की मूर्ती इस महाननेता को डल के अध्यक्ष के रूप में प्रतिष्ठित किया गया अपने उत्तरदाइत्व के निर्वहन और जनसंग के देश भत्ती के संदेश को लेकर दीन दयाल जी ने दक्षिड भारत का ब्रमण किया पंडित दीन दयाल जी की कुशल संगठन क्षमता के लिए डॉक्टर श्यामा परसाद मुखर जी ने कहा था कि अगर भारत को दो दीन दयाल मिल जाते तो भारत का राजनेतिक प्ररिद्रश्य ही अलग होता इससे पहले की जनसंग राजनितिक ताकत बन पाता डॉक्टर मुखर जी की रहस्यमय परिस्थितियों में मृत्यू हो गई नवजात पाटी को संभालने की जिम्मेदारी दीन दयाल जी के कंधो पर आ गई राजनितिक कार्य करते हुए भी संगठनात्मक कार्य उनके लिए सर्वो परी था उन्होंने 1967 में जनसंग के काली कट अधिवेशन में पाटी का अखिल भारती अध्यक्ष का पद तब स्विकार किया जब डल के संगठनात्मक नीव डालने का कार्य पूर्ण हो गया 11 फर्वरी 1968 को वजरागात हुआ जब सारे देश ने उनकी हत्या का समाचार सुना पूरा देश शोकाकुल हो गया लेकिन जाने से पहले वो देश को दे गए एक ऐसा दर्शन जो देश के मानस पटल से लुप्त होने लगा था उन दिनों देश समाजवाद और पूंजीवाद के द्वंदों से गुजर रहा था तब के राजनितिक नित्रत्व को भारतिय सनातन परंपरा की विशालता और राश्ट्र की अपनी भौतिक शक्ती का भाव नहीं हो पा रहा था वो कभी कहीं से कभी कहीं से अपने विकास का मॉडल ढून रहा था एकात्म मानव दर्शन इस अंकुर के वटवरिक्ष बनने की यात्रा अभी जारी है दीन दयाल जी के एकात्म मानव वाद और अंत्योदय के सपने को साकार करने के लिए भारतिय जनता पार्टी की सरकार द्रिड संकल्प है